हेलो एवरीवन, सो काफ़ी सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हम कर्ली पैच के ऊपर एक डेडिकेट वीडियो लेके आए। हमने रिसेंटली Instagram के ऊपर एक रील डाली थी जिसके ऊपर हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया एंड ऑलमोस्ट अब डेली हमारे पास मैसेजेस आते हैं कि कर्ली पैच किस तरीके से बन सकता है, कर्ली पैचेस की प्राइसिंग क्या रहेगी या कर्ली पैच के ऊपर एक डेडिकेट वीडियो बताओ उसको एक्सप्लेन करते हुए। सो, आज की वीडियो पूरी तरीके से डेडिकेटेड होने वाली है कर्ली पैचेस के ऊपर। सो, अगर आप कर्ली पैच चाहते हैं या आपके कर्ली बाल हैं और आप hair patch लगवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आज आपको सारी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी regarding curly hair patch. So आपने hair patch से रिलेटेड आज तक जितनी भी वीडियोस देखी हैं, जनरली आपने स्ट्रेट हेयर्स की वीडियो देखी होगी, Curly Hair की नहीं देखी होगी। Curly Hair की डिमांड तो बहुत ज्यादा रहती है बट उसकी अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा कम होती है। इस वजह से हमें बहुत कम वीडियोस देखने को मिलती है hair patch से रिलेटेड जिसमें अंदर Curly Hair हो, बट डिमांड Curly Hair की बहुत ज्यादा रहती है because जिसके ओरिजिनल बाल कर्ली है वो चाहता है कि कर्ली ही बाल उसको पैच के अंदर मिल जाए जिससे वो मर्ज हो जाए एंड कर्ली बाल बहुत सारे लोगों के ऊपर कर्ली बाल ही सूट करते हैं। सो, इस चीज का हमने एक सॉल्यूशन निकाला है। अब हम आप किसी भी hair patch के अंदर हमारे यहाँ से hair patch को कर्ली करा सकते हैं। सिंस हम जो भी hair patch का यूज करते हैं वो 100% नेचुरल ह्यूमन हेयर का होता है। तो मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया है कि अगर नेचुरल हेयर का पैच है तो आप उसके अंदर स्ट्रेट भी कर सकते हैं, कर्ल भी कर सकते हैं एंड जो भी आप हाईलाइट करना चाहें या जो भी कलर करना चाहें वो आप कर सकते हैं। बट कर्लिंग बहुत ही कम लोग इंडिया के अंदर प्रोवाइड कराते हैं एंड मुझे ऐसा लगता है कि आज अगर हमने अब कर्लिंग स्टार्ट करी है तो बहुत सारे लोग इसे देख के शुरू भी कर देंगे कर्लिंग को प्रोवाइड कराना। सो, सबसे पहली चीज हम बात करते हैं, क्या हम हर पैच के अंदर कर्ली करा सकते हैं? यस, आप 10,000 से अबव वाले जो भी हमारे फ्री स्टाइल पैचेस होते हैं और जो नेचुरल हेयर में होते हैं आप उनके अंदर कर्ल करा सकते हैं। बट मेरा सजेशन रहेगा कि अगर आप कर्लिंग में जा रहे हैं तो थोड़ा सा प्रीमियम पैच लीजिए, because जो हमारा 10,000 वाला या जो एक बेसिक पैच होता है उसके अंदर हेयर की प्रोसेसिंग ऑलरेडी लो होती है एंड जब हम उसको कर्ल करने जाते हैं तो उस वजह से क्योंकि उसमें केमिकल का यूज होता है सो काफी हद तक जो हेयर की क्वालिटी है उस पर थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ता है। सो अगर आप कर्ल कराना चाहते हैं तो मेरा पहला सजेशन ये रहेगा कि एटलीस्ट आप 15-20,000 या उससे अबव वाली क्वालिटीज के अंदर जाइए जिसके अंदर प्रोसेसिंग ऑफ हेयर अच्छी हो, जिससे जब आप कर्ल कराएं तो उसकी हेयर की क्वालिटी भी अच्छी रहे। दूसरा पॉइंट है कि हम कितना ज्यादा उसको कर्ल करा सकते हैं। It totally depends on you, आप किस तरीके का कर्ल चाहते हैं। अगर आप बिल्कुल मैगी की तरह कर्ल चाहते हैं जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, या आप एक नॉर्मल वेवीनेस चाहते हैं, वो हर तरीके का कर्ल हम कर सकते हैं। बट येस, ये एक कस्टमाइज ऑर्डर पे ही प्लेस किया जाता है, ये चीज रेडिली अवेलेबल नहीं होती है। हमारे पास आपको कुछ सैंपल जरूर मिल जाएंगे कर्ली पैचेस के, बट हम जो भी पैच को रेडी करेंगे कर्ली पैचेस के अंदर वो हम आपके अकॉर्डिंगली रेडी करेंगे, because हर किसी के हेड के ऊपर कर्लीनेस अलग तरीके की होती है। किसी के हेड के ऊपर बहुत ज्यादा कर्लीनेस होती है, किसी के हेड के ऊपर एक नॉर्मल कर्लीनेस होती है। तो एक स्टैंडर्ड कर्लीनेस अगर हम पैच के अंदर देंगे तो उसके अंदर बहुत ज्यादा मर्जिंग का इशू रहेगा। इसलिए हमने इस चीज के ऊपर एक डेडिकेट सॉल्यूशन निकाला है कि हम कस्टम ऑर्डर प्लेस करेंगे।
जितना ज़्यादा आपको कर्ल चाहिए हम उतना ज़्यादा कर्ल के अंदर पैच को रेडी करा देंगे। अगर आपको बिल्कुल मैगी जैसा चाहिए तो वो भी पॉसिबल है, और अगर आपको एक नॉर्मल वेवीनेस चाहिए तो वो भी पॉसिबल है। बट जो भी कर्ल होगा उसमें एटलीस्ट हमें three to four days working चाहिए उसको कर्ल करने के लिए। सो ये चीज़ आपको ऑन द स्पॉट नहीं मिल सकती है। अगर आप ऑन द स्पॉट चाहते हैं या आप दूर से कहीं ट्रैवल कर रहे हैं और आपको अगर कर्ली पैच में ही पैच लगवाना है और आप हमारी ब्रांच विजिट करने वाले हैं, सो आप पहले ही उसका ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। हम आपको एक वीडियो भेज देंगे कि किस तरीके से आप अपने हेड का साइज, टेक्सचर एंड वो सब चीजें हमें भेज सकते हैं। देन उसके बाद हम आपके साइज और मैचिंग के अकॉर्डिंगली एक कर्ली पैच को हम रेडी करके रखेंगे, जिससे जिस दिन आप आए तो वो चीज पॉसिबल हो। बट कोशिश करिए अगर आप यहाँ आके बेस्ट है अपना ऑर्डर प्लेस करके जाइए एंड जितना कर्ली आप चाहते हैं वो चीज आपको हम जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करा देंगे। अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। सो कर्ली पैचेस के अंदर क्या है कि जैसे मैंने आपको बताया कि आप किसी भी hair patch के अंदर हमसे आप कर्ल करा सकते हैं, वो टेन थाउजेंड से अबव वाला एक फ्री स्टाइल पैच होना चाहिए। और अगर आप एक अच्छी क्वालिटी में जाएंगे तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड का मैंने आपको बताया है कि एटलीस्ट उसमें जाइए तो उसमें आपको कर्ल के अंदर भी हेयर क्वालिटी अच्छी मिलेगी। अगर आप बेसिक के अंदर जाएंगे तो वो बाल थोड़े से जब हम कर्ल करते हैं या हम स्ट्रेट करते हैं तो उसमें हम केमिकल का यूज करते हैं एंड उस केमिकल की वजह से थोड़ा सा हेयर की प्रोसेसिंग के ऊपर फर्क पड़ता है। तो अगर हम बिल्कुल ही बेसिक पे जाएंगे तो वो कर्लीनेस में मजा नहीं आएगा जो एक अच्छी क्वालिटी के अंदर आएगा। सो प्राइसिंग जो है वो आप मान के चलिए कि फिफ्टीन थाउजेंड से अबव वाले आप किसी भी hair patch के अंदर कर्ल करा सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। सो कर्ल का एक एक्स्ट्रा चार्ज रहेगा, वो डिपेंड करेगा आप किस तरीके का कर्ल चाहते हैं। जो प्राइस है हमारा कर्लिंग का वो डिपेंड करेगा two thousand to three thousand rupees या इवन वो फोर थाउजेंड तक जा सकता है, बट बहुत रेयर केस में जाएगा अगर आपको बिल्कुल ही मैगी वाला कर्ल जाना है। ये एक एडिशनल प्राइस रहेगा इररिस्पेक्टिव ऑफ आप कौन से पैच में जा रहे हैं। फॉर एन एग्जाम्पल आपने एक क्वालिटी पसंद करी जिसका प्राइस है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, सो आप उस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वाले पैच के अंदर अगर आपको बहुत ज्यादा कर्ल कराना है तो उसके अंदर एक एडिशनल कॉस्ट आएगी जो कि थ्री थाउजेंड से लेके फोर थाउजेंड तक वेरी कर सकती है, डिपेंडिंग ऑन आप किस तरीके का कर्ल चाहते हैं। एंड वो एक एडिशनल कॉस्ट रहेगी and within three to four days आपको वो पैच आपके अकॉर्डिंगली मिल जाएगा। अब सो, अब बात कर लेते हैं वो कर्ल की लाइफ क्या रहेगी। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए कर्ल जो हम करेंगे वो एक uh, हम केमिकल से करेंगे, जैसे एक परमानेंट स्ट्रेटनिंग होती है तो वो लॉन्ग लास्टिंग ही रहता है। जनरली वो पैच uh, अगर एक डेढ़ साल चल रहा है तो वो कर्ल एक डेढ़ साल रहेगा, but over a period of time वो कर्ल जो है वो धीरे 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 नॉर्मलाइज होता चला जाएगा, लाइक वो उतना ज्यादा कर्ल नहीं रहेगा। अगर आपने सपोज करिए फिफ्टी परसेंट आपने बालों को कर्ल कराया या फिफ्टी परसेंट कर्ल उसके अंदर हमने करा है, सो हो सकता है after eight to ten months वो ट्वेंटी परसेंट रह जाए या वो फिफ्टीन परसेंट रह जाए, बिकॉज हम उसके अंदर वॉशिंग भी करेंगे, हम उसके अंदर कॉम भी करेंगे, तो उस वजह से कर्ल के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है। यही सेम चीज हमारा जो हम अगर बालों को परमानेंट स्ट्रेट कराते हैं तो उसके अंदर भी ये सेम चीज होती है कि एक टाइम पीरियड बाद जो स्ट्रेटनिंग होती है या एक टाइम पीरियड बाद जो हम कैरेटीन करते हैं उसका इफेक्ट कम होने लगता है एज पर हम जितना ज्यादा उसको वॉश करते हैं। सो यस, ये चीज आपकी वॉशिंग, आपकी केयर के ऊपर डिपेंड करेगा, बट ऑन एन एवरेज जो पैच की लाइफ होती है उस टाइम पीरियड तक एक कर्ल रहेगा। अगर आपको मे बी फ्यूचर में जरूरत पड़े सो आप आफ्टर सिक्स मंथ्स और सेवन मंथ कर्ल करा सकते हैं, उसमें उतना ही कॉस्ट नहीं आएगा बट थोड़ा बहुत एडिशनल कॉस्ट आएगा एंड वो दोबारा से आपको हम कर्ल करके दे देंगे जितना पहले था। और ये भी आपका डिपेंड करेगा आप कितना ज्यादा उसको वॉश करते हैं। सो, हम जो भी कर्ल करेंगे वो ऐसा नहीं है कि आज अगर हमने कर्ल करके दिया है तो वो परमानेंट कर्ल रहने वाला है, वो over a period of time थोड़ा बहुत कम होता चला जाएगा। अब बात कर लेते हैं लाइफ की। पैच की एक लाइफ होती है एक से डेढ़ साल, उसमें चाहे आप कर्ल कराएं या स्ट्रेट कराएं उससे बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता है उसकी लाइफ के ऊपर। बट यस, जैसे मैंने आपको बताया, अगर हम कर्ल करते हैं या हम स्ट्रेट करते हैं, सो जो उसमें केमिकल का हम यूज करते हैं उससे थोड़ा बहुत हेयर क्वालिटी के ऊपर फर्क पड़ता है। सो यस, आपका पैच जो है वो एक से डेढ़ साल चलेगा, but over a period of time like after ten months और ट्वेल्व मंथ्स हो सकता है थोड़ा सा हेयर के अंदर ड्राइनेस आ जाए, बिकॉज हमने एक केमिकल का यूज करा है। देखिए, मेरी कोशिश रहती है कि मैं आप सब लोगों को बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होकर सारी चीजें क्लियर करके बताऊं। मैं नहीं चाहता कि मैं आपको बोलूं कि इससे फर्क नहीं पड़ेगा, डेफिनेटली उससे फर्क पड़ेगा। सिंस ये डेड हेयर होते हैं उस पर उतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, और अगर हम एक अच्छी क्वालिटी या अच्छी प्रोसेसिंग ऑफ हेयर में जा रहे हैं तो वो इंपैक्ट बहुत ही ना बराबर हो जाता है। अब बात कर लेते हैं किन लोगों को कर्ली hair patch में जाना चाहिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन आपको लेना है। बहुत सारे लोगों के साथ क्या होता है कि जब उनके ये जो साइड के बाल अगर वो बहुत ज्यादा छोटे रखते हैं तो वो कर्ल नहीं लगते हैं, बट जब वो बड़े रखते हैं तो वो कर्ल लगते हैं। सो, अगर आप साइड से एक शॉर्ट कट रखना चाहते हैं या साइड से आप एक शॉर्ट ट्रिम रखना चाहते हैं, सो ये आपके ऊपर चॉइस है कि आप कर्ल में जाना चाहते हैं या स्ट्रेट में जाना चाहते हैं। बिकॉज कर्ल हेयर के साथ थोड़े बहुत ड्रॉबैक्स आते हैं, लाइक आप उसको जब वॉश करते हैं तो एक नॉर्मल स्ट्रेट हेयर को वॉश करना और कर्ली हेयर को वॉश करना में बहुत ज्यादा फर्क आता है। अगर आप कर्ली हेयर को वॉश करते हैं या आपके कर्ली हेयर हैं और अगर आप वॉश करते हुए आ रहे हैं तो आपको पता है कि कर्ली हेयर को वॉश करने में कितना ज्यादा स्ट्रगल होता है। सो यस, मेंटेनेंस एक थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है कर्ली हेयर के अंदर। सो अगर आप साइड से शॉर्ट हेयर रखते हैं और आप ऊपर से अगर आप कर्ल चाहते हैं तो या तो बहुत ज्यादा कर्ल मत कराइए या थोड़ा बहुत वेवीनेस कराइए, या आप स्ट्रेट में भी जा सकते हैं। एंड यस, अगर जो लोग साइड से बिल्कुल ट्रिम नहीं रखते या वो ट्रिम नहीं रखना चाहते हैं वो लोग कर्ली हेयर के अंदर जा सकते हैं। सो यस, अगर आप अपने साइड के बालों को लॉन्ग रखते हैं तो तो कर्ली के अंदर फायदा है। अगर आप साइड के बालों को लॉन्ग नहीं रखते हैं तो वो अच्छा नहीं लगेगा, बिकॉज ये बाल अगर अभी थोड़े से छोटे हैं तो उसके अंदर उतना कर्ल नहीं होगा। जैसे जैसे बाल बड़े होते हैं वो कर्ली लगते हैं। तो या तो आप ओवरऑल अपने बालों को बड़ा रखिए एंड कर्ल रखिए, जिससे जब हम पैच को भी कर्ल लगाएं तो वो प्रॉपर तरीके से मर्ज हो। बट अगर आप साइड से छोटा रखना चाहते हैं तो कर्ल आपके ऊपर है कि आप उसके अंदर जाना चाहते हैं या नहीं जाना चाहते हैं। कर्ल के साथ थोड़ी बहुत दिक्कतें आएंगी, लाइक वॉशिंग हो गया, बट इतना ज्यादा दिक्कत नहीं है कि आप उसको मेंटेन नहीं कर सकते। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड आपके काफी सारे डाउट्स क्लियर हुए हो कर्ली hair patch से रिलेटेड। सो अगर आप कर्ली hair patch लगवाना चाहते हैं या आप नॉर्मल hair patch भी लगवाना चाहते हैं, सो आप हमारी BRANCHES पे विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको हमारी सारी BRANCHES मिल जाएगी एंड स्क्रीन पे आपको नंबर भी दिख रहा होगा। आप अपने हेड की फोटो भी हमें Whatsapp कर सकते हैं, उसे देख के हम आपको गाइड करेंगे कि किस तरीके से पैच आपको सूट करेगा या किस तरीके का पैच में आपको जाना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड यस, Instagram पे हमें फॉलो कर लीजिए। बहुत सारी नई नई चीजें हम Instagram पे डालते रहते हैं।